Hello everyone, welcome to the channel Tutor Box. और आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज की इस क्लास में मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ रिवीजन टिप्स। तो देखिए, आप सभी को पता है रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और किस तरह से हम रिवाइज करें, क्या ऐसे टिप्स हैं जिनसे हम फास्ट रिवीजन कर सकें, तो उसके लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि क्या क्या हमें करना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले होता क्या है, हम किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, चैप्टर रीड करते हैं। क्या करते हैं, चैप्टर रीड करते हैं। तो जब आप चैप्टर रीड कर रहे हैं तो उसके लिए आपको अपना क्या बनाना है, नोट्स बनाने। Make your own notes. Revision करने के लिए नोट्स बहुत जरूरी है। देखिए, मैंने दो लेक्चर ऑलरेडी दे रखे हैं, why notes making is necessary and how to make the notes. देखिए, यहाँ आई बटन में मैं शो भी कर रहा हूँ, वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, दोनों ही चीज़ें आप देख सकते हैं। तो सब रीडिंग जब आप करोगे तो आपको क्या बनाने पड़ेंगे, नोट्स बनाने पड़ेंगे। तो नोट्स आपके तैयार हो गए। नोट्स बनाने के पूरे पॉइंट्स मैंने आप लोगों को बता रखे। जब अब आपको नोट्स एक बार जब आपने पूरा स्टडी कर ली तो उसके बाद आपको क्या करना है, रिवीजन करना है, मतलब कि आपको रिवाइज करना है। तो अब जब रिवाइज करना है तो रिवाइज करने के तीन तरीके हैं। तो सबसे पहला तो क्या है कि सबसे पहला तो आपको नोट्स को ही दोबारा पढ़ना है। अब यहाँ पर दोबारा बुक्स को नहीं पढ़ना है, यहाँ पर आपको नोट्स को पढ़ना है। नोट्स आपने पहले बनाए ही इस तरह से कि दोबारा आपको बुक को हाथ ना लगाना पड़े। और अगर आपने बुक में ही नोट्स बनाए तो बुक में केवल जो पॉइंट्स आपने हाईलाइट किए उन्हीं को पढ़ना है, मतलब कि नोट्स आपने जो बनाए हैं उन्हीं को रिवाइज करना है। तो अब आपने नोट्स बनाए हैं तो नोट्स किस तरह से बनाए हैं आपने, तो जो नोट्स बनाए हैं उसमें आपने कुछ पॉइंट हाईलाइट भी किए होंगे, उसके अलावा आपने क्या बनाए होंगे, फ्लो चार्ट बनाए होंगे, कुछ आपने टेबल्स बनाई होंगी। ओके, तो इनको जब आप पढ़ेंगे तो ऑटोमेटिकली आपने का जो है रिवीजन जो है वो क्या होगा, फास्ट होगा, क्योंकि आपने ये तो सब बनाया, उसके अलावा आपने समरी भी आपने लिखी होगी और उसके अलावा मेमोरी टिप रिजल्ट भी आपने लिखे होंगे नोट्स में। तो अगर ये सारी चीज़ें आपने लिखी हैं तो ये साइंटिफिक वे हो गया लर्न करने का। तो अगर आप इनको लिखोगे, इनको देखोगे तो आपका रिवीजन क्या होगा, फास्ट होगा रिवीजन। और ये फर्स्ट रिवीजन के टाइम होगा, क्योंकि रिवीजन आपको किसी भी एग्जाम में को क्रैक करने के लिए एटलीस्ट थ्री टू फोर रिवीजन तो चाहिए ही चाहिए। समझ में आया ना? तो ये रिवाइज हो गया आपका अगर इस तरह से आपने किया। दूसरा क्या होता है रिवाइज करने के लिए, एक तो आपने नोट्स पढ़े तो ये तो टेक्स्ट फॉर्मेट में आप रीड कर रहे हो। दूसरा होता है विजुअल्स। अब विजुअल्स में क्या हो गए, विजुअल में डायग्राम्स हो गए। विजुअल में क्या हो गए, डायग्राम्स हो गए। तो डायग्राम किस में होते हैं आप देखो, डायग्राम जनरली होते किस में, तो डायग्राम एनाटॉमी में होते हैं, पैथोफिजियोलॉजी में होते हैं। एनाटॉमी हो गई, पैथो हो गई आपकी, ठीक है। और भी सब्जेक्ट है जैसे फार्माकोलॉजी है तो उसमें भी आपका जो है डायग्राम्स होते हैं। तो ऐसे सब्जेक्ट में डायग्राम से बहुत कुछ लर्न हो जाता है। तो अगर डायग्राम विजुअल आपने देखा होगा कि हम जो वीडियो देखते हैं वो हमें लॉन्ग टर्म तक याद रहते हैं, और हम टेक्स्ट अगर कुछ देखते हैं तो वो हमें ज़्यादा टाइम तक याद नहीं रहता। तो अगर जो डायग्राम को अगर उन्हें तीन चार बार बनाया आपने तो बनाने से अच्छा याद हो जाएगा, क्योंकि ड्रग अगर फार्माकोलॉजी है तो फार्माकोलॉजी में ड्रग का मैकेनिज्म एक्शन है वो आपने बनाया तो आपको याद हो जाएगा। बायोकेमिस्ट्री में अगर आपने चार्ट बनाए, जो भी आपके चार्ट हैं, तो वो आपको क्रेब साइकिल बनाया या और दूसरे साइकिल बनाया तो वो आपको याद हो जाएगा। या फिर माइक्रोबायोलॉजी तो उसमें जो लाइफ साइकिल है माइक्रोब का वो आपने बनाया तो वो आपको लर्न हो जाएगा। तो इस तरह से आपको काफ़ी सारी चीज़ें डायग्रामेटिक वे में आपको लर्न हो जाएगी। उसके अलावा जो विजुअल्स हैं उसमें आपके क्या आ रहे हैं, फ्लो चार्ट आ गए, क्योंकि फ्लो चार्ट का भी तो विजुअल होता है, तो फ्लो चार्ट भी आपके किस में आ गए, विजुअल्स में आ गए। तो इस तरह से आप ये हैं इसको कर सकते हो। और जो थर्ड जो पॉइंट है रिवीजन का वो है ऑडियो। ऑडियो किस तरह से कह रहा हूं मैं, ऑडियो का मतलब होता है लाइव डिस्कशन। ऑडियो का मतलब होता है लाइव डिस्कशन। अब दो चीजें हो गई, या तो आप क्या करते हो जब आप पूरा दिन भर पढ़ते हो और शाम को चाय पीने जाते हो या अपने दोस्तों के साथ टहलते हो या अपने फ्रेंड के साथ डिस्कशन करते हो, तो आपको पता है कि आपके कौन-कौन से फ्रेंड तैयारी कर रहे हैं एग्जाम की, तो उन पांच फ्रेंड जो हैं आपके या जितने भी फ्रेंड हैं उनका ग्रुप बनाओ और वो आपस में शाम को अगर बाहर कहीं पर गार्डन में हो या किसी चाय की शॉप पर जो हैं वहाँ पर चाय पीते हो तो साइमल्टेनियसली आप डिस्कशन करो कि आज आपने कौन सा चैप्टर पढ़ा तो उसके बारे में सामने वाले फ्रेंड को बताओ, और जो फ्रेंड आपका है उसने कौन सा चैप्टर पढ़ा तो वो आपको बताएगा। तो आपका और डिस्कशन होगा और ये डिस्कशन की बातें हमें हमेशा याद रहती है। आपको याद होगा, आपको ऐसा लगता है एग्जाम में ऐसा याद होता है कि अरे यार ये चीज़ तो मेरे को उस फ्रेंड ने चाय की शॉप पे बोली थी, ये चीज़ तो उसने वहाँ बोली थी, हमारा डिस्कशन होता और वही क्वेश्चन आ गया। तो डिस्कशन वाली चीज़ें हमेशा याद रहती। तो विजुअल और डिस्कशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये डिस्कशन दो फॉर्म में हो सकता है, एक तो आप अपने फ्रेंड के साथ कर रहे हो या फिर दूसरा आपका और टीचर के बीच में डिस्कशन हुआ हो, आपकी कुछ प्रॉब्लम्स रही और आपको जो है टीचर ने समझाया वो हो सकता है। या फिर आजकल बच्चे कुछ ऑनलाइन कोचिंग्स भी ले रहे हैं या ट्यूशन भी जाते हैं या कोचिंग्स में भी जाते हैं, तो वहाँ भी डाउट क्लासेस होती हैं, तो वहाँ पर आपका जो है डिस्कशन होता है टीचर के साथ में आपकी प्रॉब्लम का डिस्कशन। तो जो आपकी प्रॉब्लम होगी वो डिस्कशन हमें हमेशा याद रहता है क्योंकि वो हमारी एक मेमोरी बन जाता है और जो मेमोरी बन जाता है वो हम भूलते नहीं हैं। तो ऑडियो डिस्कशन इंपॉर्टेंट है, विजुअल्स इंपॉर्टेंट है और नोट्स हमारे इंपॉर्टेंट हैं। तो अगर ये सब आपने किया तो आपका रिवीजन फास्ट होगा और आपकी मेमोरी में रेगुलरिटी बनती जाएगी। क्लियर? और लास्ट में आपको क्या करना है, सोते वक्त ज़रूर होता है कि हमें एकदम से नींद नहीं आती है, और तो उसको आप क्या कर सकते हो, पूरे दिन भर में जो आपने किया है उसको सोते वक्त पहले जब तक नींद ना आए तब तक उसको पूरे दिन भर का रिवाइज करते रहो और ऑटोमेटिकली जहां आप अटक जाते हो तो उसको नोट करके रख लो और सुबह उठते ही उसको देख लो।
तो वो जो है उससे आपका रिवीजन फास्ट होगा और आपको चीज़ें याद भी रहेंगी। तो यहाँ दो चीज़ें हो गई, साइंटिफिक वे में आपने लर्न भी कर लिया, रिवाइज भी कर लिया और आपकी मेमोरी भी बढ़ती जाएगी। क्लियर एवरीवन? तो देखिए यहाँ पर हमारे पास में क्या हो गया, ऑडियो हो गया, विजुअल हो गया, नोट्स हो गया, तीन चीज़ें हो गई। इसके अलावा आप क्या करोगे, जब आपका एग्जाम नज़दीक है और आपको फास्ट रिवाइज करना है तो आप पहले से ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की लिस्ट बना लें कि इस एग्जाम में लास्ट पाँच ईयर में से कौन से ऐसे टॉपिक हैं जिनमें से थर्टी टू फोर्टी परसेंट क्वेश्चन आते हैं। तो अगर वो इंपॉर्टेंट टॉपिक की लिस्ट आपके पास में होगी तो आपको लास्ट में केवल उन्हीं को रिवाइज करना है, दूसरों को बाद में करना है। पहले उन टॉपिक को रिवाइज कर लें, टाइम बचे तो बाद में दूसरे टॉपिक को रिवाइज करें। तो आप इंपॉर्टेंट चैप्टर्स का ऑर्डर बना ले कि ये चैप्टर तो है वो मुझे रिवाइज करके ही जाना है। जैसे फार्माकोलॉजी है तो फार्माकोलॉजी में आपको एंटी डायबिटिक का चैप्टर पढ़ना है, कैंसर का चैप्टर पढ़ना है, एंटीवायरल्स का चैप्टर पढ़ना है, ठीक है ना। तो कुछ जो चैप्टर इंपॉर्टेंट है जिनमें हमेशा हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो तो पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है ना। तो वो इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गए। तो इस तरह से अगर आप इंपॉर्टेंट टॉपिक की लिस्ट बना लेंगे तो पहले उनको रिवाइज कर लेंगे। क्लियर? और फास्ट रिवीजन करने के लिए आपको अपनी एक डेडलाइन बनानी पड़ेगी कि मुझे इस सब्जेक्ट में इतना परसेंट कोर्स इतनी तारीख तक पूरा करना है, दूसरा सब्जेक्ट में इतना परसेंट कोर्स इस तारीख तक पूरा करना है। जैसे फिजिक्स हो गया तो फिजिक्स में आपको इतना कोर्स पूरा करना है, काइनेटिक्स पढ़नी है इतने टाइम में पढ़नी है, बायोलॉजी होगी तो बायोलॉजी में आपको जो है क्लासिफिकेशन पढ़ना है कितने टाइम तक पढ़ना है, ठीक है। तो माइक्रोबायोलॉजी होगी तो माइक्रोबायोलॉजी में बैक्टीरिया वायरस जो भी पढ़ना है वो कितने टाइम फ्रेम के लिए पढ़ना है, मतलब कि डेडलाइन आप फिक्स कर लो। डेडलाइन फिक्स हो जाएगी तो आपका कोर्स पूरा हो जाएगा। क्लियर? तो आई होप जो भी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई वो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को ये चीज़ें पसंद आई है तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, और अगर आप लोगों के पास भी कोई ट्रिक हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, वो उसको भी हम शेयर करेंगे। जय भारत, जय हिंद।